जिस तरह से आपके कंप्यूटर में प्रोग्राम्स होते हैं उस तरह से वेबसेट के भी प्रोग्राम्स बन चुके हैं पहले यह होता था कि वेबसेट स्टाटिक HTML में बनाई जाती थी स्टाटिक HTML का मतलब यह है कि हर पेज एश्टी अमल में ड्वेलपर लिखता था और वो वेबसेट पेज बेज बनती थी लेकिन जैसे जैसे टेकनोलोजी इडवांस होईं CMS भी ड्वेलप होगे बहुत सारे प्रोग्राम्स भी ड्वेलप होगे और अब CMS जो हैं वो एक स्टेंडर्ड बन चुके हैं अगर आपने कोई वेबसेट बनानी है तो जादा तर लोग CMS को पसंद करते हैं CMS का मतलब यह है Content Management System यह करता क्या है CMS एक प्रोग्राम है जिसमें आपको यह बता दिया जाता है कि आप यहां से लॉग इन करेंगे आप यहां से पोस्ट क्रियेट करेंगे और पोस्ट क्रियेट करने के लिए यहां टाइटल लिखेंगे यहां body लिखेंगे और उसके बाद आप publish कर देंगे जब वो publish हो जाएगा तो एक theme के तहएगा एक जगह पे जाकर पोश हो जाएगा जिसमें आपको यह धियान करने की ज़रूत नहीं है कि उसका design कैसा है क्योंकि आपने पहले से ही उसका design बनवा कर इसी developer से या अपनी theme इंस्टाल कर लिया है तो वो design वैसा ही नज़र आएगा जैसा हो आप में एक दफ़ा देखा था आप जब भी उसको update करेंगे वो वैसे ही design में चलता चला जाएगा इससे फाइदा यह हुआ कि इससे website तो बड़ी थी कि इतने बड़ी websites को manage कैसे किया जाए तो CMS का असल में जाद वहीं से हुआ और CMS आप यह करते हैं कि आपको website manage करने के लिए और website को update करने उसमें pages delete करने और उसमें नए pages add करने इस सब चीज़े बड़ी असान होगी है तो इन सब CMS में एक बड़ा फाइदा यह हुआ कि non-technical लोग यानि कि हमारे जैसी लोग जो कि SEO या marketing से तालुक रखते हैं जिनका coding से तालुक नहीं है वो लोग भी या website manage कर सकते हैं website बना भी सकते हैं अगर आपको थोड़ी सी समझ ज़ादा आजे CMS की लेकिन अगर आपको बस इतनी समझ आ ज़े कि CMS चलाना कैसे है तो आप अपनी SEO अच्छी कर सकते हैं क्योंकि आपके बस control होगा कि कब आपने content update करना है कब आपने content delete करना है या कब आपने content नया create करना है तो दुनिया में तकरीबन कुछ बड़े CMS हैं जो अब बहुत तेजी से popular हो रहे हैं उन में कुछ के नाम तो ये हैं पर एक्जामपल जूमला, WordPress, PrestaShop, Magento और ये different CMSs ये different purpose को fulfill करते हैं तो विसाल के तोब पर अगर आपको एक आम सी website बनानी है वादल आम website समराद जिसमें 10, 15, 20 या 100 pages हैं तो आप WordPress के इंतखाब कर सकते हैं अगर आपको बड़ी website बनानी है जिसे कि आगर आपको हजारों के दार में परड़क्स डालनी है तो आप Magento के लिए जाएंगे क्योंकि Magento basically e-commerce website यानि कि उन website के लिए बनाए जो नेट पे अपनी परड़क्स बेशना चाती है उन website की खासियत यह है कि वो आपके यूजर डेटाबेस मेंटेन करते हैं आपकी सेर्फ मेंटेन करते हैं किसने क्या बाई किया कब बाई किया और वो पेमेंट गेटवे कहा क्या लगाया इस सब चीजें डिफरेंट CMS हैंडल करते हैं SEO में हमें जो बेनिफिट मिलता है वो WordPress से मिलता है WordPress अब तक का सबसे बेतरी एन SEO CMS बन चुका है उसकी रीजन यह है कि WordPress को चलाना बहुत असान है और इसके development support बहुत ज़्यादा है क्योंकि हजारों के तादाद में developer जो है वो इसके पर development कर रहे हैं अगर हम stats देखें तो CMS की race में WordPress जीच चुका है और यह अब तक का सबसे ज़्यादा यूज होने वाले WordPress है लेकिन अगर मैं total technology की बात करूँ जिसमें static और non static दोना websites की हम बात करें तो तकरीबन आदी website दुनिया में अभी भी किसी CMS पर नहीं आई लेकिन अगर आप CMS की बात करें तो WordPress सबसे बेतरीन है और मैं भी recommend करूँगा बलकि हम सब जो marketing की field में हैं हम सब WordPress को इसलिए prefer करते हैं किसमें plugin की support, theme की support और again marketing के जो features हैं वो बड़ी असानी से मिल जाते हैं तो अगर आपने कोई website सीखनी है तो आप WordPress से start करें आप WordPress को मधीद सीख भी सकते हैं लेकिन अगर आप WordPress ना भी सीखें तो इतना जरूर सीखें कि आप SEO अच्छी कर सकें तो अगर आप DG Scales के लिए ही रहे हैं तो हमारे इन courses में एक course WordPress के ओपर भी है तो मैं recommend करूँगा कि जब आप SEO सीख लें तो आप WordPress भी सीखें ताके आपको असानी हो website manage करने में क्योंकि again अगर आपने SEO अच्छी करनी है तो आपको web development थोड़ी सी आ जानी चाहिए और WordPress बहुत ही असान है अगर आप सीखना चाहें तो Digi Skills में WordPress का भी एक course available है आप उसको भी join कर सकते हैं